नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गिरिडीह के झंडा मैदान पहुंचे। यहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। ऐतिहासिक झंडा मैदान से उन्होंने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत की। उद्घाटन कार्यक्रम में cm Hemant सोरेन के साथ मंत्री सत्यानंद भोक्ता, मंत्री आलमगीर आलम, साथ ही मुख्यमंत्री के सचिव विनय चौबे, सचिव अमिताभ कौशल भी मंच पर मौजूद हैं। वहीं मौके पर गिरिडीह विधायक सुदिव्य कुमार सोनू, बगोदर विधायक विनोद सिंह, गांडे विधायक सरफराज अहमद, जिला परिषद अध्यक्ष मुनिया देवी मौजूद हैं। कार्यक्रम को लेकर पूरा झंडा मैदान लोगों से खचाखच भरा हुआ है। बता दें, गिरिडीह उपायुक्त नमन प्रियेश लकड़ा ने जानकारी देते हुए बताया है कि इस कार्यक्रम का शुभारंभ गिरिडीह से हो रहा है। दो चरणों में कार्यक्रम का आयोजन पंचायत स्तर तक शिविर के जरिए किए जा रहे हैं, जिसमें राज्य सरकार की सभी योजनाओं का लाभ लाभुकों को दिया जाना है। सीएम की अगुवाई में Jharkhand लगातार प्रगति के पथ पर अग्रसर है। गिरिडीह में सीएम के आगमन से विकास की योजनाओं को और गति मिलेगी। दो दिवसीय मुड़मा यात्रा मेला का उद्घाटन। Ranchi के मांडर में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने दो दिवसीय मुड़मा यात्रा का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह में उन्होंने कहा है कि मुड़मा यात्रा मुंडा व उरांव का ऐतिहासिक स्थल है। यह वह स्थल है जहां से हमें प्रेरणा और ताकत मिलती है। हमारे पूर्वजों ने इसी स्थान पर समझौते के बाद अपनी यात्रा प्रारंभ किया था। यहाँ हमारी परंपरा व संस्कृति हर साल जीवित होती है। हम इससे गौरवान्वित होते हैं। इसे हमें लगातार आगे लेकर चलना है। उन्होंने कहा है कि हम शब्दों को इतिहास बनाकर जीने वाले आदिवासी हैं। यही हमारी पहचान व जीवन पद्धति है। सरकारी शिक्षकों के साथ बड़ा खेल, गृह जिले में ट्रांसफर में अड़चन। प्राथमिक शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण में कई जिले के पदाधिकारी रुचि नहीं दिखा रहे हैं। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने इक्कीस सितंबर को सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों से जिला शिक्षा समिति की स्वीकृति लेकर प्रस्ताव उपलब्ध कराने को कहा था, लेकिन एक दर्जन जिलों के जिला शिक्षा अधीक्षकों ने अभी तक प्रस्ताव नहीं दिया। इनमें लोहरदगा, सिमडेगा, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम, गिरिडीह, रामगढ़, गोड्डा, लातेहार, पलामू तथा खूंटी जिला शामिल हैं। इधर प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने जिलों से प्राप्त आंकड़े पर अनुमोदन देने के लिए 14 अक्टूबर को निदेशालय स्तर पर गठित समिति की बैठक बुलाई है। इसे लेकर इन 12 जिलों के जिला शिक्षा अधीक्षकों से दो दिनों में शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण का प्रस्ताव उपलब्ध कराने को कहा है। तिहत्तर हजार तीन सौ तैंतीस पदों पर भर्ती करेगा कर्मचारी चयन आयोग। कर्मचारी चयन आयोग अपने भर्ती कैलेंडर वर्ष 2022 में तिहत्तर हजार तीन सौ तैंतीस युवाओं को नौकरी देगा। केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में ग्रुप सी व डी के पदों पर भर्ती के लिए आयोग को केंद्रीय मंत्रालयों और विभागों से रिक्तियों का जो ब्यौरा प्राप्त हुआ है, उसके मुताबिक सर्वाधिक अट्ठाईस हज़ार आठ सौ पच्चीस पद गृह मंत्रालय के अधीन विभिन्न विभागों में हैं। वहीं दिल्ली पुलिस में पचहत्तर सौ पचास पदों पर भर्ती होगी। हालांकि पदों की संख्या घट या बढ़ सकती है। कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के अंडर सेक्रेटरी गौतम कुमार की ओर से एसएससी के अध्यक्ष और सभी मंत्रालयों को 30 सितंबर को भेजे गए पत्र में कुल रिक्त तिहत्तर हज़ार तीन सौ तैंतीस पदों को मिशन रिक्रूटमेंट मोड में जल्द भरने का सुझाव दिए गए हैं। सरना को लेकर अर्जुन मुंडा को सौंपा ज्ञापन। सरना कोड दिलाने की मांग को लेकर अर्जुन मुंडा ने कहा है कि मैं आदिवासी हूं और संवेदनशील भी हूं। कौन सी बात को कहां पर रखना है मुझे अच्छी तरह पता है। उद्घाटन समारोह ने विधायक शिल्पी नेहा तिर्की, पूर्व विधायक बंधु तिर्की व अन्य ने भी विचार व्यक्त किए। बता दें, सरना धर्मगुरु बंधन तिगा ने विस्तार से मुड़मा यात्रा की ऐतिहासिकता पर प्रकाश डाला और सरकार से देवघर के बाबा धाम की तरह ही मुड़मा यात्रा को सुविधाएं उपलब्ध कराने की मांग की। मौके पर लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, संगठन मंत्री कर्मवीर सिंह, पूर्व विधायक गंगोत्री कुजूर सहित अन्य मौजूद थे। Jharkhand सरकार ने बढ़ाई न्यूनतम मजदूरी दर। Jharkhand सरकार ने न्यूनतम मजदूरी दर में इकहत्तर रुपया बाईस पैसे की बढ़ोतरी की है। बता दें, Jharkhand में श्रमिकों की न्यूनतम मजदूरी दर बढ़ गई है। अब किसी भी श्रमिकों को कम से कम चार सौ रुपये प्रतिदिन देना होगा। इससे पहले मजदूरों को तीन सौ उनतीस रुपये सरकारी मजदूरी देने का प्रावधान था। श्रम विभाग ने न्यूनतम मजदूरी की नई दरों को लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी है। Jharkhand में श्रमिकों की न्यूनतम मजदूरी बढ़ा दी गई। नई दर की घोषणा करते हुए श्रम विभाग ने इसे एक अक्टूबर 2022 से प्रभावी किया है, जिसमें 8 जनवरी 2020 से मिल रहे मजदूरी दर में परिवर्तन करते हुए सभी मजदूरों के वेतन में बढ़ोतरी करने का निर्देश दिया गया। राज्य में बड़ी संख्या में अकुशल कर्मचारी और मजदूर हैं, जिन्हें इस बढ़ोतरी का लाभ मिलेगा। बता दें, वर्तमान समय में पचासी सौ इकहत्तर रुपये प्रति माह वेतन मिलता है। इस बढ़ोतरी के बाद अब इनका मासिक वेतन दस हज़ार चार सौ बाईस रुपये हो जाएगा। Jharkhand के चार हजार घरों में एक साथ छापेमारी। Jharkhand ऊर्जा विकास निगम ने बिजली चोरी के खिलाफ मंगलवार को राज्य भर में सघन छापेमारी अभियान चलाया। इस दौरान कुल चार हजार नौ परिसरों में छापेमारी की गई। इनमें से नौ सौ इक्यानवे परिसरों में बिजली चोरी का मामला पकड़ा गया। इनके खिलाफ एक सौ छियासठ लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। वहीं बिजली चोरी करने वालों के खिलाफ प्राथमिकी भी दर्ज कराई गई। बता दें, छापेमारी के दौरान Ranchi में सतासी, गुमला में सैंतीस, जमशेदपुर में नवासी, चाईबासा में छियासठ, धनबाद में अंठावन, चास में सतहत्तर, डाल्टनगंज में एक सौ अट्ठासी, गढ़वा में अट्ठाईस, dumka में बयालीस, साहेबगंज में इक्यावन, देवघर में तिरासी, हजारीबाग में उनहत्तर, रामगढ़ में छत्तीस व कोडरमा में तेईस स्थानों पर बिजली चोरी पकड़ी गई है।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान झुनझुना कभी लागू नहीं होगा। सेंगेल अभियान के अध्यक्ष और पूर्व सांसद साल खान मुर्मू ने मंगलवार को सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा पर आदिवासियों को ठगने का आरोप लगाया है। संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा है कि पाँच बार झामुमो का शासन रहा, लेकिन आदिवासी समाज के उन्नयन की दिशा में काम नहीं हुआ। आदिवासी समाज में व्याप्त नशापान, अंधविश्वास, डायन प्रथा, वोट की खरीद बिक्री, आदिवासी महिला विरोधी मानसिकता और गाँव समाज में चालू आदिवासी स्वशासन व्यवस्था के नाम पर जनतंत्र और संविधान विरोधी क्रियाकलापों को रोकने की जगह बढ़ाने में झामुमो ने योगदान दिया है। साल खान मुर्मू ने कहा है कि माझी परगना महाल मानकी मुंडा समिति झामुमो की बी टीम की तरह काम करती है। कुर्मी महतो को एसटी उन्नीस सौ बत्तीस खतियान का केवल झुनझुना थमाने, सरना धर्म मान्यता लंबित रखने आदि के मुद्दों के लिए झामुमो दोषी हैं। झामुमो और तमाम आदिवासी विरोधी शक्तियों के खिलाफ संघर्ष को निर्णायक बनाने के लिए भाजपा का सहयोग लिया जा सकता है, बशर्ते भाजपा सरना धर्म कोड को मान्यता दे। Jharkhand में ई आधार नहीं दिखाने पर पाँच छात्र परीक्षा से वंचित, एफआईआर दर्ज। रेलवे भर्ती बोर्ड की परीक्षा देने आए पाँच छात्र ई आधार नहीं दिखाने के कारण परीक्षा से वंचित रह गए हैं। मामले में छात्रों ने ओरमांझी थाना में शिकायत दर्ज कराई। वहीं इस संबंध में आरआरबी Ranchi के अध्यक्ष अनूप कुमार मेहरोम ने कहा है कि छात्रों का आरोप गलत है। मूल आधार की प्रति व ई आधार दोनों से छात्रों को परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जा रहा है। अगर ऐसा हुआ है तो वे सेंटर से जानकारी लेंगे। बता दें, छात्र प्रमोद कुमार ने बताया है कि उसकी परीक्षा दूसरी पाली में Ramtahal Chaudhary institute of technology Ormanjhi में थी। वह अन्य चार छात्र परीक्षा में शामिल होने के लिए निर्धारित समय से पूर्व ही पहुँच गए थे और लाइन में लगे हुए थे। प्रवेश द्वार पर प्रवेश पत्र और आधार कार्ड दिखाया जा रहा था। जब आधार कार्ड दिखाया तो जाँच करने वाले कर्मी ने कहा है कि ई आधार कार्ड दिखाना होगा। दस साल पहले बनवाया आधार कार्ड को करे अपडेट। आधार कार्ड दस साल पुराना हो चुका है तो इसे जल्द से जल्द अद्यतन करा ले। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने ऐसे लोगों से कहा है कि वे अपने दस्तावेजों एवं जानकारियों को अपडेट करवा ले। यूआईडीएआई ने एक बयान जारी कर कहा है कि सूचनाएँ अद्यतन कराने का काम ऑनलाइन या आधार केंद्रों पर जाकर दोनों तरीकों से किया जा रहा है। यूआईडीएआई ने हालाँकि कहा है कि अभी इसे अनिवार्य नहीं किया गया। इसने कहा है, ऐसे व्यक्ति जिन्होंने अपना आधार कार्ड 10 साल पहले बनवाया था एवं उसके बाद इन सालों में कभी अपडेट नहीं कराया है, ऐसे आधार नंबर धारकों से दस्तावेज अपडेट करवाने का आग्रह किया जाता है।
Jharkhand में 60 प्रतिशत से ज़्यादा बच्चे और महिलाएं एनीमिया की चपेट में। Jharkhand में किशोरी बालिकाएं और महिलाओं में एनीमिया एक गंभीर समस्या बन गई है। राज्य में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में सड़सठ फीसदी बच्चे एनीमिया पाए गए हैं। वहीं महिलाओं में यह बीमारी पैंसठ फीसदी जबकि पुरुषों में तीस फीसदी के आसपास पाई गई है। Jharkhand देश के उन तीन राज्यों में शामिल है जहां आयरन फोलिक एसिड की कमी से पीड़ित मरीजों की संख्या काफ़ी अधिक है। हालांकि यहां पर लौह अवश्य के प्रचुर भंडार हैं, पर गरीबी और सामाजिक हालात से बच्चे, महिलाएं और अन्य आयरन की कमी से ग्रसित हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच की रिपोर्ट में ये बातें सामने आई है। एनजीटी की बालू निकासी पर लगी रोक हटेगी। Jharkhand में बालू निकासी पर लगी एनजीटी की रोक 16 अक्टूबर से हट जाएगी। यह रोक 10 जून से 15 अक्टूबर तक मानसून को लेकर लगती है। दूसरी ओर इस दौरान Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम को टेंडर की प्रक्रिया पूरी करनी थी, जो नहीं हो सका। इससे रोक हटने के बाद भी राज्य के बालू घाट चालू नहीं हो सकेंगे। बता दें, पूर्व से बंदोबस्त केवल सत्रह बालू घाटों की ही निकासी हो सकेगी। शेष बालू घाटों का जब तक टेंडर नहीं हो जाता तब तक बालू की वैध रूप से निकासी नहीं हो सकती। Ranchi जिले में एक भी बालू घाट का टेंडर नहीं हो सका है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.